प्रेंट्स वेलकम टू मंगता की स्थाने का आज मैं बनानी जा रही हूं रेलवेय स्टेशन पे प्लेट फॉर्म पे मिलने वाली आलूपूरी की सब्ची जो की जिसका तीस बिलकुल अलग होता है घर की आलूपूरी की सब्ची से और इसमें बहुत जादा फ्रेंशी मसाले सब्सक्राइब नहीं जाते सिर्फ छोड़ी चोड़ी सी ट्रिक्स है बनाने की तो चलिए मिलके जदी से बनाना शुरू करते हैं रेल्वे स्टेशन पे मिलने वाली यूनीक सी आलूपूरी की सब्ची तो सबसे पहले इसके लिए हम यहीं मसाला ही त्यार कर लेते हैं क्यो बढ़ा सा डिफरेंट है तो देखे जब यह 70-80% बनके तयार हो गया है तो अब हम इसमें क्या डालेंगे अब हम इसमें डेके सबसे इंपोर्टन चीज ए रेड चिली डालेंगे यह देखे बहुत अच्छी स्मेल आ रही है और अच्छे से मसाला भून चुका है लाल मिर् इसको म्हीकिम चुटका कर लेंगे खेंशा स्टी अब मॅशन मौन चुटका शोप कर लिया अब हम पुछन हम म outta DIs दया दिए में च्छोप कर लिया है अब हमानने अच्छ नहीं करना हम科ण वीच्छ को अपनी निलेंगे आश्य पर इसे बियर आने सुछ्छी इप सॉत डा आदे भी डालना है, as per taste, as per health, ये देखिए, अब हमने ये लेट लगा दिया है, और मैं आपको बताऊंगी कि मैंने इन टमाटर क्यों रेलवे स्टेशन पर मिलने वाले इस तरह से सबजी बनाते हैं, इस तरह से टमाटर बॉल करते हैं, देखिए हमने ये जो टमाटर रखे लगा देट लगा देखिए और गयास बन्द कर देखिए हमने कणाई रख ली ए और अब हम इसमें करीब टेबल स्पून और ये है वेजिटेबल ओल तो हम ये वेजिटेबल ओल रखेंगे मैंने जैसा अब को बताया है बहुँ जादा थादा नहीं चाहते है खड़े भड यह आप पर आप पर जाता है तो मैं यह तेज पतर डाल देती हूं यह आफ टीस्पून के लगमत मैं में क्युमिन सीट डाल रही हूं जीरा इकडम क्रेकर हो गया आपको बता रही थी कि इसके बाद यदि आप अनियन लवर हैं तो यहां पर बहुत फाइन चॉप करके अनिय में ब्राउन कर लिचे लेकिन मैं अनियन यूज में कर रही हूं अब यह देखे बहुत अध्रक रखा ए मैं जुफ रूआ कि यह ग्रेकर की बहुत अच्छी स्मेल आएगी यह हरी मिर्च डाल देती हूं कि हल्दी डाल देती हूं और देखें यह मैंने जो मसाला बना की र बना के रखा है हम यह वन स्पून इसमें यह मसाला डाल देंगे यह जो मैंने टमाटर बॉयल करके रखे हैं अब यह टमाटर में इसमें डाल दूंगी अभी मैं आपको बताऊंगी कि यह ऐसा मैंने क्यों किया काश्मीरी मिर्च बिल्कुल ने डालते वो लोग रेल्वे होती है और एस पर टेस्ट एस पर हैल्थ ध्यान रखिएगा आमने पहले भी सॉल डाला था टमाटर में लगा देंगे दो तिन मिनट के लिए यह चार आलू मैंने बॉयल करके लिए और इनने मैंने सिंपल हाथ से ऐसे ब्रेक कर लिया तोड लिया चाहें तो चाकु से भी क क्या करेंगे यह हम दो मिक्स का करेंगे जो गो दूराकते हैं ग। हिधी के बाद क्या करेंगे फिर्सफ दो मिनट के लिए लिए लिट हुआगा देंगे झा अब देक अधूसा वॉटर डाल रहे हैं यह सब्जी थोड़ी सी काड़ी बनाई जाती है देखिए जब हमने वाटर डाला हो उसके बाद दो चार मिनट हो चुके हैं हम खोल के देख लेते हैं यह देखिए ना इसमें कश्पीरी मेच डाले ना हमने इसमें फैंसी मसाले डाले और देखिए इसके बावजूर भी कितरा बढ़िया रोगन आया हम यह चाच मसाला डाल रहे है जिसमें ब्लाक सॉल्ट होता है जो की गंधक का फ्लेवर देखा आस के बिल्कुल हम हरा दमिर डाला है यह देखिए जो प्लेट फॉर्म पर मिलती है वो बिल्कुल इसी तरह की सबजी होती है आलू की आप इसको कवर कर देखिए जब तक हमा आइल चड़ाया जाता है उसी ओयल में से वो थोड़ा सा ओयल निकालके ऐसे गरम गरम डालते है मैंने भी थोड़ा सा गरम करके ओयल लिया है तो यह ऐसे डाल देखिए यह देखिए हमने टाइटो लगा लिया है और आप यह देखिए अब हम इसको 15-20 मिनिट के लिए सब्की चाहती है और इसमें देखिए मैं आप पर चीज बताती हूं कि मैंने टमाटर को ऐसे पाली में बॉयल क्यों किया क्योंकि मैंने भी रेल्वे स्टेशन पे प्लेट फॉर्म पे भाहिया को देखा था और फिर उसके बाद में ने स्टड़ी किया एक्चुली क्या होत पर एंडिंग में बनाते हैं तो तो कि ना पता हो किसी को लेकिन इसका मकसद यही होता है टमाटर खराब ना हो सब्जी में तमाटर अच्छे रहें इसलिए उनको अलग से बॉयल किया जाता है और काश्मीरी मच्चवीरी डाली जाती कि फिर भी कलर बहुत अच्छा है फि इसके बाद बाउंस बैकों के ऊपर आ रहा है यह देखिए यह देखिए इसके हम पेड़े काट लेते हैं अचा रेलवे स्टेशन पर पूरियां मिलती है वह थोड़ी बड़ी ही होती है और थोड़ी मोटी ही होती है क्योंकि उन्हें कम से कम सको मतलब अच्छे से पेट भी भर जाए और वह भी हो जाए यह देखिए अब हम इसको ऐसे बेड़े हैं थोड़ी से अच्छी बात है हमे जैसे हम घर में बनाते हैं हम पतली पतली चोटी चोटी वैसी नहीं होती हूँ उसका रीजन है कि यह काफी देर तक सॉफ्ट बनी रहती है जै से हम पूरिया बना लेते हैं यह मैं आपको दिखाते हूं यह दिखिए है कुछ भी नहीं करना है आपको देखिए इसमें कुछ भी नहीं डालाया फिर भी देखिए पूरिया देखिए ऐसे बड़ी बड़ी पूरिया इंबती है ताकि यह सॉफ्ट रहें काफी दें तक जैसे कि मैं आपको बहुत बार बताती हूं कि मैं यही वाली कड़ाई यूज करती हूं यह थोड़ी ब्लाक हुई भी है यह देखिए फ्रेंग्स यदि आपका आटा अच्छा लगा है तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपकी पूरिया फूले नहीं निकाल लेते हैं इस कोब पर और हम दूसरी पूरी डाउते हैं सारी पूरिया बिल्कुल पूरी फूली बनेंगी ऐसा हो ही नहीं सकता कि एक भी पूरी आपकी फूले नहीं यदि आपका डू अच्छा लगा है तो यह देखिए ऐसे गाड़ी-गाड़ी सब्ची वहां पर नहीं दिखाई देती है तो बिल्कुल रेलवे स्टेशन की तरह ही इसे सर्फ कर लेते हैं अब बन गई नहीं प्लेट फॉर्म पर मिलने वाली पूरी सब्ची आलू की पूरी सब्ची और यह फ्राइड चिली हरी फ्राइड हरी मिर्च और यह देखिए बनके तेयार हो कैसी लगी मेरी एक छोटी सी कोशिश मेरे को याद आगया कि रेलवे प्रेट कॉम पे मिलने वाली आलू पूरी की सब्ची इंटम यूनिक होती है तो मैंने का आपके साथ शेयर की जाए और चोटी-चोटी से टिप्स जो ढूंड के लाते हैं या जैसे की टमाटर को ज्या किस सिटी से यह वीडियो बैटके देख रहे हैं मैं फिर मिलती हूं एक नई वीडियो में नहीं रेसिपी के साथ एक नए एक्सपेरिमेंट के साथ और आप अपना अवादा बिलकुल मत भूलना अपने फ्रेंड्स के साथ अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना और अपने लिलकुल मत भूलना